हाई दिस फारुखान और वेलकम बैक तो माई चैनल एफ आर के इन्फो एंड प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब करें तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो नीमराना किला अलवड जिले के एधिहासिक इस्तलों में से एक है हाला कि अलवड जिले में नीमराना नाम का एक पूरा शहर मौजूद है जो दिल्ली जैपूर राजमार्क पर दिल्ली से 120 किलोमीटर दूरी पर इस्थित है अरावली की पहड़ियों पर इस्थित 553 साल पुराना नीमराना किला भारत की सबसे पुरानी एधिहासिक इमारतों में से एक है इस किले का निर्मार सन 1464 इश्फी में हुआ था इस खूबसूरत किले को राजा निमोला में उन्ने बनवाया था सन 1986 में नीमराना किला होटल में तप्दील कर दिया गया था नीमराना किला भारत के उन प्राजिंतम किलों में शामिल है जिसे अब होटलों के रूप में इस्तमाल किया जाता है नीमराना एक एधहासिक फोर्ड के साथ साथ हुपसूरत फेमस टूरिस डेस्टिनेशन है इस किले पर बहुत पुराने समय में पिर्तिवीराज चोहान के वंश के राजा महाराजा शासन करते थे उन्होंने बहुत सालों तक इसी किले पर निवास किया था नीमराना किला दिखने में काफी भव पिर्तीत होता है निमराना किला जब बनवाया गया था उस वक्त इसमें कुल 11 मंजिले बनवाई गई थी इस 11 मंजिला महल में कुल 50 कमरे रिजॉर्ट में है ये 3 एकड में अरावली पहाड़ी को काट कर बनाया गया है यही कारण है कि इस महल में नीचे से उपर जाना किसी पहाड़ी पर छड़ने का एहसास कराता है पंदरवी शताफदी में निर्मित तीमराना किला अपार सौंदर का प्रतीक है यह राजसी किला पहाड़ी के उपर 10 हेक्टेर छेतर को कवर करता है जो राजस्थानी परंपरा और आधोनिक शैलिक के आंतरिक मिश्ड को प्रदर्शित करता है जिसके चारो ओर हैंगिंगार्ड़, दो पूल और खुबसूरत कमरे मौजूद है शांदार रोमांटिक और आनन से भरा नीमराना किला नीमराना में रहने के लिए सबसे अच्छी जगाओं मैंसे एक है जिसमें आप अपनी चुटियों के कुछ दिन बिता सकते हैं अगर आप नीमराना जा रहे हैं तो इस किले को देखना ना भूलिएगा ये किला भारत का सबसे खुबसूरत और एधिहासिक किला है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब करें थैंक्यू सो मच